जय भीम दोस्तों, मैं रजत मौर्य आप सभी का स्वागत करता हूं बहुजन साहित्य के इस वीडियो में, जहां पर कि आज हम बात करेंगे Poona pact के बारे में। Poona pact में बाबा साहब किस तरीके से फंसाए गए, Poona pact के माध्यम से जो गांधी थे उन्होंने किस तरीके से हमें जो अधिकार दिए थे, कम्युनल communal अवार्ड में जो हमें अधिकार मिले थे वो हमसे छीने गए। बाद में बाबा साहब ने अपनी किताबों में Poona pact के बारे में क्या लिखा है और उसके बाद जब आज़ाद भारत में बाबा साहब किस तरीके से इस Poona pact में जो हमें नुकसान हुआ था उसकी भरपाई करने के लिए वो एक तरह से कोशिश कर रहे हैं, ये सारी चीज़ें हम समझने की कोशिश करेंगे। वीडियो लंबा हो सकता है तो प्लीज़ पेशेंस रखिए। मैं आठ नौ मिनट का वीडियो बनाकर सिर्फ खाना पूर्ति नहीं करता हूँ कि ठीक है मैंने आठ मिनट का एक नौ मिनट का वीडियो बना दिया, मल्टीपल एड्स लगा दिए तो उससे मेरी व्यूज़ ज़्यादा आएंगे जल्दी और मेरी अर्निंग हो जाएगी। मेरा वो नहीं है। आपको दो मिनट में नूडल खाने हैं तो कहीं और जाइए, है ना। मैं चाहता हूँ कि अगर एक व्यक्ति भी इस वीडियो को देख रहा है तो उसका कंसेप्ट बिल्कुल क्लियर हो जाए, उसको कोई डाउट ना रहे, उसके पास रेफरेंसेज रहें कि जब किसी के सामने वो अपना पक्ष रखे तो मजबूती से पक्ष रखें, आधी अधूरी जानकारी ना हो। तो वीडियोस जो मेरा काम है अगर आप लोगों को पसंद आता है तो शेयर कीजिए इसको, और अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं लगातार इसी तरीके से काम करता रहूं तो आप सभी से निवेदन है कि आप लोग बहुजन साहित्य की आर्थिक मदद करें, फिनेंशियल हेल्प करें। बिना आर्थिक सहयोग के, बिना आर्थिक मदद के कोई भी काम लगातार जारी नहीं होता। इन कामों में रिसर्च लगती है। मैं सिर्फ गूगल पर जाके कुछ दो चार आर्टिकल पढ़ के कोई वीडियो नहीं बनाता हूँ। अभी भी जब मैं इस वीडियो के ऊपर मैं काम कर रहा था तो एक चमचा युग मैंने पढ़ी, उसके बाद ये एक Poona pact की एक और ऊपर किताब है, ये शील प्रिय बौद्ध जी ने लिखी थी। तो ये सारी मैं वहाँ से चीज़ें ढूंढ के लाता हूँ जो कि हमारे लोगों के दस्तावेज हैं, हमारे लोगों ने चीज़ें लिखी हैं। क्योंकि इंटरनेट पे आप जाओगे तो बहुत सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी, लेकिन वो कितनी ऑथेंटिक हैं ये नहीं पता हमें, समझ रहे हैं। तो मेरा काम होता है कि मैं आप लोगों को ऑथेंटिक चीज़ें दूँ और रेफरेंस के साथ मैं बात करता हूँ। इसीलिए मैं जब कोई बात करता हूँ तो इतनी दृढ़ता से, इतनी मजबूती के साथ इसलिए रख पाता हूँ क्योंकि मेरे पास रेफरेंसेस हैं। जब मैं किसी चीज़ को कह रहा हूँ मेरे पास तथ्य हैं, समझ रहे हैं। तो मैं चाहता हूँ कि आप लोग भी उसी तरीके से मजबूती के साथ अपना पक्ष रखें। इस वीडियो में बहुत सारे डाउट्स आपके क्लियर होंगे Poona pact के बारे में। Poona pact के बारे में आप सभी को पता है कि कम्युनल अवार्ड के माध्यम से दलित कम्युनिटी को पृथक निर्वाचक मंडल की स्वीकृति दे दी गई थी उस समय।
दूसरे गोलमेज सम्मेलन में। ये बात है 1932 की। और उसके बाद गांधी जो थे वहाँ पर, उन्होंने काफ़ी इसका विरोध किया। जब वो भारत आते हैं तो उन्हें जेल में रख कैद कर लिया जाता है और वो जेल में ही अनशन पे बैठ जाते हैं। लेकिन अनशन से पहले वो किस तरीके से जो ब्रिटिश गवर्नमेंट थी उसको ब्लैकमेल करते हैं, वो किस तरीके से उनके सामने चाल चलते हैं, ये इसको आप कैसे समझ सकते हैं। अब आप ये बोलोगे कि यार गांधी तो बड़ा धूर्त था और उसने एक चाल चली थी, तो क्या चाल चली थी, कैसे चाल चली थी, क्या पता है आपको? तो ये इसके लिए फिर रेफरेंस काम में आते हैं। रेफरेंस के लिए आप गांधी जो है एक पत्र लिखते हैं, किसको? ये पत्र लिखते हैं सैमुअल को। सैमुअल कौन थे? जो कि उस समय के तत्कालीन भारत मंत्री थे। उनको गांधी पत्र लिखते हैं जेल से। उस पत्र में क्या लिखते हैं, इस चीज को समझिए। प्रिय सर सैमुअल, आपको शायद याद होगा कि जब गोलमेज सम्मेलन में अल्पसंख्यकों को अल्पसंख्यकों का दावा पेश किया गया था तो अपने भाषण के अंत में मैंने कहा था कि दलित वर्गों के लिए पृथक निर्वाचन का मुझे अपनी जान की कीमत पर भी विरोध करना चाहिए। मैंने यह बात जोश में आकर या भाषणबाजी करने के लिए नहीं कही थी, इसका आशय गंभीर बयान था। उसी बयान के अनुसार मैं मैंने वापस भारत आने पर कम से कम दलितों के लिए पृथक निर्वाचन के विरुद्ध जनमत बनाने की आशा की थी, किंतु ऐसा हो नहीं पाया। मतलब एक परसेप्शन बनाने की कोशिश की थी कि ये कितना ज़्यादा खराब है, कितना ज़्यादा वाहियात चीज़ है ये। इस तरह का एक आज की डेट में आप देखते हैं ना, पर, जो पूरी जो पॉलिटिक्स है वो गेम ऑफ परसेप्शन है, किस तरह की आम जो धारणा बन जाती है उसका गेम है पूरा। जैसे कि आप देखेंगे कि रिजर्वेशन के बारे में जब भी बात आती है तो लोग कहते हैं कि 10 साल के लिए था। आप यकीन नहीं मानेंगे, मैं जो पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं जो कई सालों से, कई दशकों से पत्रकारिता कर रहे हैं, वो ऐसा बोलते हैं कि आप देखिए कि रिजर्वेशन तो 10 साल के लिए था। उन मैं अब अपमान नहीं करना चाहता उनका, उनकी समझ होगी, लेकिन रिजर्वेशन के बारे में कितनी जो आम जो जनमानस है उसके अंदर कितनी भ्रांतियां हैं, और ये किसी ने क्लियर करने की भी कोशिश नहीं की, और खुद उन लोगों ने भी पढ़ने की कोशिश नहीं की, इवन आप लोगों ने भी शायद पढ़ने की कोशिश नहीं की होगी। ठीक, वो आगे लिखते हैं, पहले मैंने सोचा था कि यदि निर्णय दलित वर्गों के पृथक निर्वाचन देने वाला हुआ तो मुझे ऐसे कदम उठाने होंगे जिससे मुझे अपनी प्रतिज्ञा पूरी करने के लिए आवश्यक प्रतीत हो, किंतु मुझे ऐसा अनुभव हुआ कि ब्रिटिश सरकार को पूर्व सूचना दिए बगैर मेरा कदम उठाना अनुचित होगा। मतलब ये वो ये कह रहे हैं कि मैं ऐसी अगर कदम उठा लेता तो ये अच्छा नहीं रहता, मैं आपको बता रहा हूँ। अब इसको मैं अपनी भाषा में समझाऊं तो वो धमका रहे हैं कि देखिए अगर आपने निर्वा पृथक निर्वाचन जो दिया है दलितों को, वो अगर आपने वापस नहीं लिया तो फिर मैं आमरण अनशन पर बैठ जाऊंगा।
बैठे नहीं है अभी, बस वो धमका रहे हैं कि अगर धमकी से काम चल जाए तो ठीक है, क्योंकि गांधी जी के बारे में एक, एक मैंने किसी किताब में पढ़ा था कि वो एक चतुर बनिया थे, तो वो बार्गेन कर रहे हैं, बार्गेनिंग की पावर है उनके पास। ठीक, आगे वे लिखते हैं, मैं महसूस करता हूं जैसे मैं उन्हीं में से एक हूं। उनका मामला दूसरे लोगों से बिल्कुल भिन्न प्रकार का है। मैं विधायिकाओं में उनके प्रतिनिधित्व के विरुद्ध नहीं हूं, हालांकि दूसरे के लिए मताधिकार की कसौटी कड़ी हो सकती है, किंतु मैं उनके प्रत्येक वयस्क, चाहे पुरुष हो या महिला, को शिक्षा या संपत्ति की बिना किसी शर्त के मतदाता सूची में पंजीकृत किए जाने के पक्ष में हूं। लेकिन मेरा विचार है कि शुद्ध राजनीतिक दृष्टि से यह चाहे जैसा हो, किंतु पृथक निर्वाचन उनके लिए और हिंदू धर्म के लिए हानिकारक है। हिंदू धर्म, ये वहां पर वो कह रहे हैं कि भाई मैं भी उनमें से ही एक हूं, लेकिन आप सभी को पता है कि गांधी के किस तरीके से विचार थे, छुआछूत को लेकर और जात को लेकर, वर्णाश्रम धर्म को लेकर, वन की जो अव्यवस्था है उसको लेकर उन उनका खुला समर्थन था इन सारी चीज़ों को। छुआछूत को लेकर वो बाद में थोड़े उनका एक दूसरा रूप हमें दिखाई देता है, लेकिन इन बाकी सारी चीज़ों पर उनका बहुत ही कड़ा, वही एक जो कट्टरपंथी हिंदू होता है उसका जो रुख होता है वही था। वे आगे लिखते हैं, उनको पृथक निर्वाचन से होने वाली हानि को समझने के लिए यह समझना आवश्यक है कि वे तथाकथित स्वर्णों के बीच किसी प्रकार बटे हुए हैं और वे उन पर कितने निर्भर करते हैं। मतलब जो दलित कम्युनिटी है वो स्वर्णों के ऊपर निर्भर करती है। ये आप खुद समझिए कितनी हंसने वाली बात है। दलित कम्युनिटी जब मैला ढो सकती है, वो कपड़े धो सकती है, वो मरे हुए जानवर हटा सकती है, वो गाय पालन कर सकता है, भैंस पाल सकती है, जानवरों को पाल सकते हैं, पूरी कम्युनिटी की बात कर रहा हूँ, तो वो स्वर्णों के ऊपर आधारित है या फिर स्वर्ण उनके ऊपर आधारित है। खैर, जहां तक हिंदू धर्म का संबंध है, पृथक निर्वाचन सीधे सीधे इसको विखंडित और विभाजित कर देता है। हालांकि इसके ये पूरा एक लेटर है, है ना, आ, लेकिन मैं पूरा लेटर नहीं पढ़ के बता रहा, उसमें जो मैंने मार्किंग की है वो पढ़ के बता रहा हूँ। फिर भी मैं यह आशा कर रहा हूँ कि मेरी सभी आशंकाएं निर्मूल सिद्ध हों और ब्रिटिश सरकार दलित वर्गों के लिए पृथक निर्वाचक मंडल को सृजित करने जैसा किसी प्रकार का इरादा ना रखे। ये खुला एक धमकी भरा पत्र था जो कि गांधी ने, जो उस समय के भारत के जो मंत्री थे उनको लिखा था ताकि ये मिले ही ना। लेकिन हुआ ये कि जो प्रधानमंत्री थे उन्होंने कम्युनल अवार्ड हमें दे दिया, कम्युनल अवार्ड मिल गया और कम्युनल अवार्ड मिलने के बाद ही गांधी जो हैं वो बैठ गए किस पर, अनशन पर। अब इसमें कई सारे पत्राचार होते हैं उनके बीच में, वो सारे मैं पढ़ के नहीं बता रहा हूँ आपको। ये किताब है चमचा युग, इसका मैं लिंक आपको दे दूंगा नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, या इसके ऊपर poona pact के ऊपर और भी जो अच्छी किताबें हैं उनके मैं लिंक्स दे दूंगा, तो आप लोग मंगा के पढ़िएगा जरूर उनको, तो आपको बहुत सारी चीज़ें क्लियर होंगी कि किस तरीके से वो दबाव बना रहे थे ब्रिटिश गवर्नमेंट के ऊपर। जब उनकी वहाँ पर नहीं चली तो फिर यहाँ पर उन्होंने कोशिश की कि भाई अब बाबा साहब के ऊपर दबाव बना लेते हैं, तो बैठ गए आमरण अनशन के ऊपर। अब आमरण अनशन पर जब वो बैठ गए तो बाबा साहब के सामने दुविधा थी। बाबा साहब ने सिर्फ गांधी की जान बचाने के लिए ऐसा नहीं किया था। देखिए इस चीज़ को समझिए कि बाबा साहब ने अपना पूरा जीवन दलित कम्युनिटी के लिए लगा दिया। वो किसी भी कीमत पर नहीं चाहते थे कि मैं दलितों को जो अधिकार मिले हैं वो छोड़ूं। और उस समय वो जो टाइम था दो तीन दिन का, उस ड्यूरेशन में बाबा साहब ने कहा था कि अगर अगर जब भी देश की बात आएगी, देश की और मेरे हित की बात आएगी तो मैं देश के हित को प्रथम रखूंगा, और जब भी देश के हित और दलितों के हित, अछूतों के हित की बात आएगी तो मैं अछूतों के हितों को प्राथमिकता दूंगा। इतना बड़ा इतना बड़ा उन्होंने स्टेटमेंट दिया था। तो हमें समझना चाहिए कि डॉक्टर अंबेडकर की रजामंदी से नहीं हुआ, प्रेशर क्रिएट करने के लिए उन्होंने ऐसा किया। वो आमरण अनशन के ऊपर बैठ गए और फिर जो उनके सहयोगी थे वो आए और उन्होंने बाबा साहब के ऊपर प्रेशर क्रिएट करना शुरू किया कि अगर वो मर जाएंगे तो ऐसा हो जाएगा वैसा। और बाबा साहब को भी खुद ये चीज़ समझ में आ रही थी कि अगर गलती से अगर ऐसा हो जाए कि गांधी की गांधी मर जाएँ भूख हड़ताल पर, तो फिर उस कंडीशन में पूरा जो स्वर्ण तबका था, पूरा जो देश था, वो अछूतों के, दलितों के विरुद्ध खड़ा हो जाएगा, क्योंकि उसी ड्यूरेशन में बाबा साहब के ऊपर जानलेवा हमला भी हुआ। तो फिर बाबा साहब क्या करते? अगर वो मर जाते तो फिर पूरी दलित कम्युनिटी के ऊपर एट्रोसिटीज बढ़ जाती, जगह जगह उनको पकड़ के मारा जाता। आज जब दलित कम्युनिटी किसी के साथ कुछ गलत नहीं करती तब उसके साथ ये हो रहा है, उस समय यही होता था, उससे पहले भी यही होता था। तो अगर गांधी मर जाता तो पूरी दलित कम्युनिटी के ऊपर एक कलंक लग जाता कि गांधी मर गया दलित कम्युनिटी की वजह से। तो इस वजह से बाबा साहब ने वो समझौता किया। उस समझौता करने के दौरान बाबा साहब ने कुछ चीज़ें लिखी, मैं वो पढ़ के बताता हूँ। जहाँ तक मेरी बात है, यह कहना कोई अतिशयोक्ति न हो कि उस समय मुझे जिस विकट पशुपेश में डाल दिया गया था उससे अधिक असमंजस के द्वंद्व में कोई और नहीं पड़ा। वो क्लियर है कि कह रहे हैं कि मैं बड़ा असमंजस में था, मुझे दो भिन्न विकल्पों में चुनाव करना था। मेरे समक्ष आम इंसानियत का एक हिस्सा होने के नाते एक और निश्चित मृत्यु से गांधी जी को बचाने का फर्ज था, तो दूसरी ओर प्रधानमंत्री द्वारा दिए गए अछूतों के राजनीतिक अधिकारों को बचाने की समस्या भी मेरे सामने थी। मैंने मानवता की पुकार को सुना और मिस्टर गांधी की संतुष्टि के अनुरूप सांप्रदायिक निर्णय में संशोधन करने की रजामंदी देकर मिस्टर गांधी की जान बचाई। यह समझौता poona pact के नाम से जाना जाता है।
Poona pact में वैसे तो कई सारी चीज़ें लिखी थी, लेकिन मैं सिर्फ आपको उसके कुछ एक दो अंश, मैं सिर्फ उनका एक पांचवी धारा में आपको पढ़ के बताता हूं कि पांचवी धारा में क्या था। और यहाँ पर ये चीज़ भी क्लियर हो जाएगी कि रिजर्वेशन कौन सा रिजर्वेशन दस साल के लिए था, तो जिनको नहीं पता वो Poona pact पढ़ लें तो उनको पता चल जाएगा। ठीक, केंद्रीय और प्रांतीय विधायिकाओं के चार उम्मीदवारों के पैनल को चुनने की प्राथमिक चुनाव की पद्धति का, जिसका उल्लेख ऊपर किया गया है, प्रथम दस वर्ष के पश्चात अंत हो जाएगा, बशर्ते कि यह नियम धारा छह के अनुसार आपसी सहमति के इसके पूर्व समाप्त नहीं कर दी जाती। तो ये समझिएगा कि दस वर्ष के पश्चात समाप्त हो जाएगा, लेकिन कौन सा, ये जो प्रांतीय विधायिकाओं में जो चुनाव होंगे वहां पर जो सीट मिल रही है, यानी कि राजनीतिक आरक्षण जो है उसका जिक्र यहां पर मिलता है। लेकिन आपको सामने परोसा क्या जाता है कि नहीं, ये तो सारा राज जो रिजर्वेशन है वो दस साल के लिए था, एक तरह का एक हवा बनाई जाती है। ठीक ठीक है, बाकी इसमें और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, इसमें एक और मैं पढ़ के बताता हूँ। सातवीं धारा जो Poona pact की कहती है कि दलित वर्गों के लिए केंद्रीय और प्रांतीय विधायिकाओं हेतु मानव मताधिकार लोथियन कम्युनिटी की रिपोर्ट के मौजूद, जो लोथियन कम्युनिटी की जो रिपोर्ट थी उसमें जो मौजूद हैं जो टर्म एंड कंडीशन है उसके अनुसार रहेंगे। उसमें ये भी लिखा है कि प्रत्येक प्रांत में बजट के शिक्षा अनुदान में दलित वर्गों की शिक्षा सुविधाएँ प्रदान करने के लिए पर्याप्त धन की पृथक व्यवस्था की जाएगी। इसके अलावा एक और जो इसकी आठवीं धारा है, दलित वर्गों के किसी भी व्यक्ति पर स्थानीय निकायों के किसी चुनाव में अथवा सरकारी सेवाओं में नियुक्ति के समय कोई अयोग्यता इस आधार पर नहीं थोपी जाएगी कि वह व्यक्ति दलित वर्ग से संबंधित है। सरकारी नौकरी के लिए निर्धारित शैक्षणिक योग्यता यदि पूरी है तो दलित वर्ग को समुचित प्रतिनिधित्व दिया जाने का पूरा प्रयास किया जाएगा। यहाँ पर सिर्फ प्रयास किया जाएगा, आपने हमसे ले तो सब कुछ लिया, लेकिन हमें देने के लिए आप प्रयास करोगे, दोगे या नहीं दोगे नहीं पता। आज की डेट में क्या है हालात आप लोग देख लीजिए। तो ये इस तरीके से एक बहुत ही कुटिल Poona pact रखा गया हमारे सामने और बाबा साहब को मजबूरी में वो एक्सेप्ट करना पड़ा। लेकिन इसके बाद फिर आप देखिए कि Poona pact के बाद Poona pact जब हो गया उसके बाद जो दलित कम्युनिटी है उसके साथ कितनी जातियां हुई, क्योंकि Poona pact से जो हमें मिला था वो तो पूना जो कम्युनल अवार्ड है उससे जो हमें मिला था वो हमसे छीन लिया और उसके बदले में जबरदस्ती हमें कुछ थमा दिया। Poona pact जब हो गया तो पूना उसके उसके ऊपर लिखते हुए डॉक्टर अंबेडकर लिखते हैं कि Poona pact का उद्देश्य ऐसी प्रणाली विकसित करना था जिसके द्वारा अनुसूचित जातियां विधायिकाओं में अपनी पसंद के प्रतिनिधियों को पहुंचा सकें। इस उद्देश्य को पूरी तरह विफल कर दिया गया है, जैसा कि निम्न श्रृंखला के आंकड़े से स्पष्ट है। श्रृंखला के ये आंकड़े फरवरी उन्नीस सौ छियालीस में संपन्न हुए पिछले चुनाव के परिणामों में लिखे गए थे। अब यहाँ पर वो कई सारी तकरीबन पाँच से छः सूचियाँ देते हैं, पाँच से छः टेबल्स बना के आंकड़े देते हैं, तो वो तो मैं आप लोगों को समझा नहीं सकता हूँ यहाँ पर, तो उसके लिए आप लोगों को किताब खरीदिए, आप पढ़िए, बहुत ज़्यादा बड़ी किताब नहीं है, एक सौ बीस, एक सौ तीस पेज की किताब है, तो आप लोग ये इजीली पढ़ सकते हैं। और ये जो किताब है तकरीबन डेढ़ सौ पेज की ये किताब है, तो आप वो पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा सारी चीज़ें।
आगे वो लिखते हैं, यह इस बात का पक्का सबूत है कि अंतिम चुनाव में अनुसूचित जाति के उम्मीदवार की जीत स्वर्ण हिंदुओं के मतों पर ही निर्भर है। ये ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। यह इस बात का पक्का सबूत है कि अंतिम चुनाव में अनुसूचित जाति के उम्मीदवारों की जीत स्वर्ण हिंदुओं के मतों पर ही निर्भर है। लेकिन कम्युनल अवार्ड में क्या था कि हम अपने प्रतिनिधि को अपने वोट से चुन सकते हैं और हम जो दूसरे समुदाय के प्रतिनिधि हैं उनके लिए भी हम वोट डाल सकते हैं। इसी इसी को कहते हैं दोहरी दोहरा मतदान का अधिकार, दो मतदान का अधिकार। ठीक, आगे वे लिखते हैं कि Poona pact ने अनुसूचित जातियों को मताधिकार से पूरी तरह वंचित कर दिया है, क्योंकि जिन उम्मीदवारों को उन्होंने प्राथमिक चुनाव में अस्वीकार कर दिया, जो उनकी इच्छा अथवा पसंद का असली सूचक है, वही उम्मीदवार स्वर्ण हिंदू मतों के बल पर अंतिम चुनाव में विजय हो गया। मतलब वही कह रहे हैं कि जो प्राथमिक चुनाव है उसमें जो दलित कम्युनिटी के जो जो प्रतिनिधि खड़े हुए थे उसको दलित कम्युनिटी ने रिजेक्ट कर दिया, उसको मना कर दिया कि भाई हम इसको नहीं चुन रहे हैं। लेकिन वही उम्मीदवार स्वर्णों के, मतलब इसमें स्वर्ण शब्द लिखा है, लेकिन जो जो दमनकारी जो जातियां हैं, दमनकारी जो धर्म हैं, उसके उनके उनके चुनाव, उनके वोट से वही लोग जीत कर आ गए जिनको कि दलित कम्युनिटी ने रिजेक्ट किया था। और इस तरह आज भी हम देखते हैं। इस प्रकार स्पष्ट है कि पूना समझौता धोखाधड़ी और विसंगतियों से भरा पड़ा है। यह मिस्टर गांधी के दबावपूर्ण अनशन और उस समय हिंदुओं द्वारा यह आश्वासन कि अनुसूचित जातियों के चुनाव में हिंदू लोग कोई हस्तक्षेप नहीं करेंगे दिए जाने पर स्वीकार किया गया था। तो बहुत ही क्लियर है, इस चीज़ को समझिए कि ये ये इस समझौते से, इस कुठाराघात से बाबा साहब खुश नहीं थे, बाबा साहब की मजबूरी थी। अच्छा, उसके बाद फिर बाबा साहब ने कोशिश भी की कि इस चीज़ को किस तरीके से हम ओवरकम कर सकते हैं। ठीक, ये इसमें आगे बाबा साहब कई सारे आंकड़े देते हैं। ठीक, अब यहाँ पर मैं आपको कुछ ऐसी बातें मैं आपको बता रहा हूँ, चौदह पंद्रह ऐसी बातें हैं जो बाबा साहब ने अपने अलग अलग लिटरेचर में लिखी हैं जो कि Poona pact के बारे में है। ये आपको हमेशा ध्यान रखनी चाहिए कि Poona pact के बारे में बाबा साहब के क्या विचार थे। इन चीज़ों को आप चौदह पंद्रह बातों को समझ जाओगे, आपको समझ में आ जाएगा कि क्लियर कट उनके क्या नज़रिया था। वे लिखते हैं कि अनशन में नेकनियति या भलमनसाहत जैसी कोई चीज़ नहीं थी, यह एक घिनौना और गंदा कारनामा था। अनशन अछूतों की भलाई और फायदे के लिए नहीं था, दरअसल यह उनके खिलाफ था और उन जैसे असहाय लोगों के खिलाफ निकृष्टतम किस्म का दबाव डालने के लिए किया गया था, ताकि प्रधानमंत्री के निर्णय के अंतर्गत उन्हें संवैधानिक संरक्षणों का जो अधिकार प्राप्त हुआ वे उसे त्याग दें और हिंदुओं की दया और मेहरबानी पर जीने के लिए सहमत हो जाएं। अछूत लोग ऐसे व्यक्ति को समझदार, ईमानदार और निष्ठावान कैसे मान लेते हैं? गांधी के बारे में लिख रहे हैं कि हिंदू लोग ऐसे व्यक्ति को एक ईमानदार और निष्ठावान कैसे मान लेते हैं। फिर वो आगे लिखते हैं कि सांप्रदायिक निर्णय ने अछूतों को दो लाभ प्रदान किए थे।
जो कम्युनल अवार्ड था उससे अछूतों को क्या मिले थे? दो लाभ मिले थे। ऐसी सीटों का एक निर्धारित हिस्सा कोटा जो अछूतों के पृथक निर्वाचक मंडल द्वारा चुनी जाएगी तथा सिर्फ अछूतों से संबंधित व्यक्तियों द्वारा ही भरी जाएगी। दूसरा, दो वोट का अधिकार जिसमें एक वोट का प्रयोग पृथक मतदान में होगा और दूसरा वोट का प्रयोग सामान्य मतदान में किया जाएगा। अब यदि Poona pact ने जहां अछूतों के लिए सीटों का कोटा बढ़ा दिया है तो वहीं सांप्रदायिक निर्णय कम्युनल अवार्ड द्वारा दिए गए दो वोटों के अधिकार को छीन भी लिया है। सीटों की यह बढ़ोतरी दोहरे वोट गंवाने की क्षतिपूर्ति कभी भी नहीं मानी जा सकती। अच्छा, मैं जब रिसर्च करा तो मैं कुछ वीडियोस, एक्चुअली जब मैं रिसर्च करता हूँ तो वीडियोस भी देखता हूँ कि जो बाकी लोगों ने वीडियोस बनाए हैं उनके अंदर उन्होंने क्या कमियाँ रखी हैं। मैं एक वीडियो देखा था khan sir, जो कि बड़े, उनकी भाई बड़ी एक शख्सियत है, वो बड़ी शख्सियत है भारत के अंदर, बहुत बड़े यूट्यूबर हैं और अच्छा काम कर रहे हैं, बच्चों को पढ़ाते हैं, लेकिन वो किस तरीके से झूठ परोसते हैं इस चीज़ को समझिए। जब वो समझा रहे थे इस पूरे कम्युनल अवार्ड को तो बताते हैं कि जो अंग्रेज थे उन्होंने, वो एक नक्शा बनाते हैं भारत का, उसमें बताते हैं कि अंग्रेजों ने ऐसा कर दिया था कि एक ही हिस्सा दलितों के लिए दे दिया जाएगा और बाकी का हिस्सा सामान्य रहेगा। ऐसा नहीं था। अगर एक दलित एक हिस्सा, देश का एक हिस्सा दलितों को दिया जाएगा तो फिर ये तो बंटवारे जैसी स्थिति आ जाएगी। क्या इतनी समझ में नहीं आती khan sir आपको? उसके बाद कम्युनल अवार्ड के दौरान हमें दो वोट का अधिकार भी मिला था, तो दो वोट क्या हम उनके क्षेत्र में जाके वोट डालने जाते हैं? इतना कॉमन सेंस नहीं है, दिमाग नहीं है क्या यार आपके अंदर? पढ़ लो, आप अच्छे व्यक्ति हो, सम्मानित व्यक्ति हो, पढ़ो, किसी भी चीज को समझाने से पहले पढ़ो। अब आप ये सोचो, इतनी भ्रामक जानकारी आप शेयर कर रहे हो यूट्यूब पर, करोड़ों लोग आपको देखते हैं, करोड़ों लोग। सोचिए उनके, उनके अंदर बाबा साहब के बारे में कैसी भावना आप पैदा कर रहे हो, दलितों के बारे में कैसी भावना आप पैदा कर रहे हो। आप बोल रहे हो कि अरे बाबा साहब तो बड़े भोले थे, वो पढ़े लिखे थे। अरे भाई तू भी तो पढ़ा लिखा है, तेरे पास अक्कल है ना, तू क्या भोला है क्या? बाबा साहब का इतना, उनका इतना क्रिटिकली वो सारी चीज़ को समझते थे। पढ़ ले भाई, किताबें पढ़ ले, तुझे पता चल जाएगा। माफ़ी चाहूँगा मेरी भाषा के लिए, लेकिन तुम लोग जिस तरीके से इंटरनेट पर तुम लोगों ने जिस तरह से बाबा साहब के खिलाफ या दलितों के खिलाफ एक जो माहौल बनाते हो ना, तुम ही लोग बनाते हो, और फिर तुम लोग कहते हो कि हम लोग फुट सोल्जर हैं आरएसएस के। लिटरली यार, मतलब पढ़ो, उस चीज़ को पढ़ो, बिना पढ़े कोई चीज़ मत कहो, है ना, कि बाबा साहब तो भोले थे, बाबा साहब को राजनीति नहीं आती थी। अरे पागल वागल है क्या तू? सांप्रदायिक निर्णय के अंतर्गत दिया गया दूसरा वोट बेमिसाल और अमूल्य विशेषाधिकार था। राजनीतिक अस्त्र के रूप में इसके महत्व का तो मूल्यांकन ही नहीं किया जा सकता। समझ लें कि जो, जो दो वोट का जो अधिकार था, वो कम्युनल अवार्ड जो हमें मिला था, जो पृथक निर्वाचन जो क्षेत्र था वो जो हमें मिला था, वो डॉक्टर अंबेडकर कह रहे हैं कि दूसरा वोट बेमिसाल और अमूल्य विशेषाधिकार था, राजनीतिक अस्त्र के रूप में इसका महत्व, इसका महत्व का तो मूल्यांकन ही नहीं किया सकता। मतलब ये इतना अच्छा था कि हम इसका अनुमान भी नहीं लगा सकते। तीसरी बात, आज अछूतों के पास सांप्रदायिक निर्णय द्वारा दी गई सीटों की तुलना में अधिक सीटें हैं, किंतु बस यही वह सब है जो उन्हें हासिल हुआ। फिर ये <clears throat> जो मिस्टर खान हैं, खान सर एकेडमी जो चलाते हैं, वो ये कहते हैं वो अंग्रेज दे रहे थे इकहत्तर सीटें और जो गांधी जी थे उन्होंने बहुत ज़्यादा सीटें दे दी, तकरीबन 138 के आसपास सीटें दी थी। फिगर आप लोग देख लीजिएगा, एक बार चेक कर लीजिए, जहाँ तक 148 सीटें मिली थी और अंग्रेज दे रहे थे इकहत्तर सीटें। तो बाबा साहब ने बोला कि अरे ये तो यहाँ पर तो ज़्यादा है। अरे पागल वागल है क्या यार तू इंसान, बाबा साहब को पता नहीं है बाबा साहब क्या लिख रहे हैं, पढ़ना उनके उनके लिटरेचर उठा के पढ़ ले, पता चल जाएगा तुझे कुछ भी परोसे जा रहा है लोगों को और छोटे छोटे बच्चों को। दूसरा, हर सदस्य यदि उन्हें खिलाफ <clears throat> दूसरा दूसरा हर सदस्य यदि उनके खिलाफ नहीं भी है तो उनके प्रति उदासीन तो अवश्य है। मतलब कोई व्यक्ति दलितों के खिलाफ नहीं भी हो लेकिन उनके साथ भी नहीं है, मतलब काफ़ी उदासीन है उनके प्रति। यदि सांप्रदायिक निर्णय की दोहरे वोट की व्यवस्था बरकरार रहती तो अछूतों के पास सीटों की संख्या भले ही कुछ कम रहती, लेकिन अन्य प्रत्येक सदस्य अछूतों के पक्ष में रहता। कोई भी व्यक्ति फिर अछूतों के खिलाफ काम नहीं कर पाता। आज की डेट में आप देखिए poona pact का ही तो ये है, हमारे इतने सारे इतनी सारी सीटें, हमारे सांसद हैं, इतने सारे सांसद हैं, इतने सारे हर प्रदेश के अंदर विधायक हैं, लेकिन पूरा रिजर्वेशन खराब हो रहा है, खाली सीट पड़ी है, उनके जबान नहीं खुलती उनके मुंह से, एक वर्ड नहीं बोलते वो उसके संदर्भ में। और ये खान सर जैसे लोग हमें हमें बताएंगे कि बाबा साहब भोले इंसान थे, बाबा साहब को राजनीति नहीं आती थी। पागल बेवकूफ़ इंसान। अछूतों के लिए सीटों की संख्या में बढ़ोतरी किसी भी सूरत में कोई बढ़ोतरी तथा पृथक निर्वाचक मंडल के दोहरे वोट की क्षतिपूर्ति नहीं थी। चौथा, poona pact की धारा पांच ने प्राथमिक चुनाव की प्रणाली को 10 वर्ष तक सीमित कर दिया है, जिसका अर्थ है कि उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी के पश्चात होने वाला कोई भी चुनाव संयुक्त निर्वाचक मंडल एवं सुरक्षित सीटों की एकमात्र प्रणाली द्वारा होगा। संयुक्त निर्वाचक मंडल और सुरक्षित सीटों की प्रणाली के अंतर्गत स्थिति और भी बदतर हो जाएगी, जो एतत् पश्चात poona pact की शर्तों के अनुसार लागू होगा। यह कोरी कल्पना मात्र है। पिछले चुनाव में निर्णायक रूप में यह सिद्ध कर दिया गया है कि अनुसूचित जातियों को संयुक्त निर्वाचक मंडल में मताधिकार से पूर्ण रूपेण वंचित किया जा सकता है। अगर आप ये जो तालिका उन्होंने दी है, जो टेबल्स उन्होंने दिए हैं, जो आंकड़े उन्होंने दिए, अगर आपको समझ में आएंगे तो आपको पता चलेगा कि ये ऐसा किया जा सकता है, वो हवा में बात नहीं कर रहे हैं। और जो दस साल का जो आरक्षण की बात करते हैं, कुछ बहुत ही विद्वान लोग, बहुत बुद्धिजीवी लोग, वो कहते हैं दस साल के लिए आरक्षण था, उस हिसाब से तो उन्नीस सौ सैंतालीस में ख़त्म हो जाना चाहिए था उसको, लेकिन ठीक है उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले ही ख़त्म हो जाना चाहिए था। तो फिर ये अभी तक चल क्यों रहा है? क्योंकि इसको हर दस साल में इसको क्या किया जाता है, बढ़ा दिया जाता है आने वाले दस साल के लिए, ताकि गुलाम लोगों को ले जाकर वहां पर बिठाया जाए, आपका सच्चा प्रतिनिधि नहीं पहुंच पाए किसी भी कीमत पर। poona pact ने विभिन्न प्रतिक्रियाएं पैदा की।
अछूत लोग दुखी हैं और उनके दुखी होने का कारण है। इन विचारों के प्रकाश में इसके अलावा और कुछ प्रतीत नहीं होता है कि अछूतों पर poona pact सिर्फ पहला प्रहार था और हिंदू लोग जो इसे नापसंद करते थे इस बात पर आमादा हैं कि जब और जैसे ही परिस्थितियां उन्हें मौका दें तो वे इनके ऊपर अगला या कोई अन्य प्रहार करें। डॉक्टर अंबेडकर लिख रहे हैं कि जो हिंदू समाज है, ये poona pact तो पहला उनके ऊपर प्रहार था, दूसरा प्रहार जैसे ही उनको मौका मिलेगा वो कर देंगे, और वो कर रहे हैं। और हमारे सांसद, हमारे विधायक, हमारे नेता सब कुछ बैठ के देख रहे हैं, क्योंकि वो असल में आपके नेता नहीं है, असल में आपके प्रतिनिधि नहीं है, वो सिर्फ ब्राह्मण धर्म के गुलाम हैं और उसकी गुलामी कर रहे हैं। पूना समझौता स्वीकार करने के बाद मिस्टर गांधी कांग्रेस को यह कहकर अछूतों का विश्वास कायम क्यों नहीं कर रहे हैं कि वह सुरक्षित सीटों पर ऐसे अछूतों को चुनाव लड़ाकर अछूतों की राजनीति पर डाका न डालें जो हिंदुओं के औजार अर्थात पिट्ठू बनने के लिए तत्पर रहते हैं। ये चीज समझिए कि poona pact ने जो मजबूती से जो एक काम किया, आपके सच्चे प्रतिनिधि को पहुंचने से रोक दिया, है ना। और आज की डेट में आपकी जितनी राजनीतिक पार्टियां ना, आप चाहे बीएसपी को ले लीजिए या कुछ लोग सपा को ही मानते होंगे या कुछ लोग जो लालू प्रसाद यादव की जो पार्टी है या आरपीआई है या वंचित बहुजन अघाड़ी है, कोई भी आप पार्टी उठा के देख लीजिए, उनकी इतनी हिम्मत नहीं है, उनकी रीढ़ की हड्डी इतनी कमजोर हो चुकी है कि वो इस चीज़ का विरोध करके सामान्य जो सीट है वहां से अछूतों को, दलितों को क्यों नहीं लड़ाते? लड़ाओ वहां से, हिम्मत है तो विरोध करो इस चीज का, लेकिन नहीं करेंगे। ये बाबा साहब का नाम सिर्फ इसलिए लेते हैं ताकि इनको वोट की वोट मिल जाए, ताकि इनका थोड़ा सा वर्चस्व बना रहे। और जो बाबा साहब का जो नाम लेते हैं पढ़े लिखे लोग इतने ज्यादा खोखले हैं अंदर से जिसकी हद नहीं है। बता रहा हूं मैं आपको, ये जितने डिग्रीधारी हैं, जितने पीएचडी कर करके बैठे हुए हैं, जितने मास्टर्स कर करके बैठे हुए हैं, एक प्रतिशत लोगों में आती हैं। दलित कम्युनिटी कम्युनिटी में से सिर्फ एक परसेंट लोग हैं जो हायर एजुकेशन में जाते हैं, पीएचडी करते हैं, मास्टर्स करते हैं, विदेश जाकर पढ़ते हैं। इन लोगों ने देश का जितना बुरा किया है ना, अरे भाई तुम लोग तो बुद्धिजीवी हो ना, करो ना इसका विरोध, क्यों नहीं करते हो? तुम्हारे मुंह में क्या लकवा मार जाता है, जवान तुम्हारी ढीली पड़ जाती है, क्या पड़ जाता है? समझ में नहीं आती चीजें कि समाज के लिए क्या बुरा क्या बुरा है, क्या भला है। करिए ना, विरोध करिए। ये जितनी राजनीतिक पार्टियों पार्टियां इनका विरोध कीजिए। अगर ये नहीं होता तो नेताओं का विरोध कीजिए। आप समाज को दिशा निर्देशित कर सकते हैं, लेकिन आप किस चीज में व्यस्त हो? आप व्यस्त हो भाई मेरे बेटे की नौकरी लग जाए, मेरी बेटी की अच्छी जगह शादी हो जाए, और मेरे बेटे का जो बेटा हो गया बेटी होगी उसकी भी नौकरी लग जाए, मेरी तो नौकरी लगी लगी गई थी। सिर्फ इस चीज के पीछे आप लोग भागते हो। समाज से आपका कोई सरोकार नहीं है, समाज से आपको कोई मतलब नहीं है। एक गरीब दलित है वो बेचारा मरे जा रहा है, उससे आपको कोई मतलब नहीं है। क्यों? क्योंकि आपके पास तो पैसा है, आप चीजें खरीद लोगे और ज्यादा कुछ नहीं हुआ तो जैसे ही मौका मिलेगा आप विदेश भाग लोगे, आप बोलोगे हमें तो रहना ही नहीं है यहां पर।
जितने ये लोग हैं ना, पहचान लीजिए इन सबको और इनसे सवाल पूछिए। ये मैं समाज से कह रहा हूँ, वो चाहे पढ़ा लिखा बुद्धिजीवी वर्ग हो या फिर राजनेता हो या कोई समाज सेवी हो, सवाल जब तक नहीं पूछोगे आप गुलाम रहोगे। आगे भी लिखते हैं, Poona pact को स्वीकार करने के पश्चात मिस्टर गांधी उस समझौते का सराफत से पालन क्यों नहीं करते हैं और कांग्रेस आलाकमान को यह निर्देश क्यों नहीं देते हैं कि कांग्रेसी मंत्रिमंडल में अछूतों के प्रतिनिधियों को भी शामिल करें। यह दर्शाता है कि Poona pact की एक पार्टी अथवा पक्ष होने पर भी मिस्टर गांधी दृढ़ निश्चय किए हुए हैं कि अनुसूचित जातियों को पृथक तत्व होने की पहचान या दर्जा नहीं दिया नहीं नहीं दिया जाए। यह दर्शाता है कि Poona pact की यह दर्शाता है कि Poona pact की यह दर्शाता है कि Poona pact की एक पार्टी अथवा पक्ष होने पर भी मिस्टर गांधी दृढ़ निश्चय किए हुए हैं कि अनुसूचित जातियों को पृथक तत्व होने की पहचान और दर्जा दिए जाने की अनुमति न दी जाए और वह अपने विरोधी रवैये को न्यायोचित ठहराने के लिए लचर से लचर और खोखली दलील अपनाने के लिए तत्पर हैं। आगे वो लिखते हैं, संक्षेप में जहां तक अछूतों का संबंध है, मिस्टर गांधी अभी भी लड़ाई के रास्ते पर अड़े हुए हैं। वे दोबारा खुराफात कर सकते हैं, उन पर भरोसा करना उन पर भरोसा करने का अभी समय नहीं आया है। अछूतों को अभी भी यही मानना पड़ेगा कि उनकी आत्मरक्षा ही सर्वोत्तम मार्ग है। मिस्टर गांधी से सावधान रहें। कांग्रेस का दूसरा दुष्कृत्य है कांग्रेसी अछूतों को पार्टी अनुशासन में जकड़ना। वे कांग्रेस कार्यकारिणी के चंगुल में नियंत्रित हैं। वे ऐसा कोई प्रश्न नहीं पूछ सकते जो इसे पसंद ना हो। वे ऐसा कोई प्रस्ताव पेश नहीं कर सकते जिसकी यह अनुमति ना दे। वे ऐसा कोई विधेयक नहीं ला सकते जिस पर इसे आपत्ति हो। अपनी इच्छा और विवेक से वोट नहीं दे सकते और अपनी भावनाओं तक को वो अभिव्यक्त नहीं कर सकते। वे वहां मूक जानवरों की भांति हाके जाते हैं। विधायिका में उनके प्रतिनिधित्व को प्राप्त करने का एक उद्देश्य अछूत लोगों को अपनी परेशानियां और शिकायतें उठाने योग्य बनाना तथा उनके साथ होने वाली जातियों को दूर करने के लिए सक्षम बनाना है। कांग्रेस ने ऐसा होना सफलतापूर्वक तथा प्रभावी रूप से रोक दिया है। अच्छा, इसी चीज को और जड़ बना दिया था राजीव गांधी ने, जब राजीव गांधी एक विप लेकर आए थे, विप का कानून लेकर आए थे कि हर जो पार्टी है वो अपने विधायकों सांसदों को विप जारी करेगी और उसके अकॉर्डिंग ही उनको वोट डालना पड़ेगा संसद में या विधान विधानसभाओं में। तो ये इस तरीके से आपके जो आप जिनको जिनको आपको लगता है कि वो आपके नेता है आप भेजते हो, उनको तो गुलाम बना के रखा जाता है वहां पर। इस लंबी और दुखद कहानी के उपसंहार के लिए कांग्रेस ने Poona pact का रस तो चूस लिया और बचा हुआ छिलका छूच अछूतों के मुंह पर फेंक दिया। Poona pact ने अनुसूचित जातियों को मताधिकार से पूरी तरह वंचित कर दिया है, लेकिन जिन उम्मीदवारों को उन्होंने प्राथमिक चुनाव में अस्वीकार कर दिया था, जो वास्तव में उनकी सच्ची पसंद का असली सूचक है, मतलब जिनको उन्होंने नापसंद किया था, वही उम्मीदवार स्वर्ण हिंदू वोटों के बल पर अंतिम चुनाव में विजयी होकर जा रहा है। इस प्रकार Poona pact धोखाधड़ी और विसंगतियों से भरा पड़ा है। इसे में मिस्टर गांधी के दबावपूर्ण अनशन और उस समय के हिंदुओं द्वारा यह आश्वासन कि अनुसूचित जातियों के चुनाव में हिंदू लोग किसी प्रकार का कोई हस्तक्षेप नहीं कर, करेंगे दिए जाने पर स्वीकार किया गया था। लेकिन आज क्या हो रहा है यह आप लोगों के सामने है। डॉक्टर अंबेडकर ने इसके बाद जब आज़ाद भारत हो गया था और उसके पहले भी वो एक कोशिश करते रहे कि किसी भी तरीके से ये जो Poona pact से जो हानियाँ हुई हैं हमें, उनको किस तरीके से हम कम कर सकते हैं, तो उसके ऊपर भी उनके कई सारी चीज़ें हमें दिखाई पड़ती हैं। ये वीडियो लंबा हो रहा है मैं समझ रहा हूँ, लेकिन इस वीडियो से आप लोगों के सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। एक वीडियो किसी को भी भेज दिए, Poona pact, हानियाँ सब समझ में आ जाएगा, क्या बाबा साहब ने लिखा है, बाबा साहब के बाद क्या हुआ, सब समझ में आ जाएगा। ठीक, बाबा साहब ने इस Poona pact से जो नुकसान हुआ था उसको कम करने के लिए कुछ काम किया था। उस काम को जो काशीराम साहब हैं वो अपनी किताब चमचा युग में लिखते हैं। वो लिखते हैं कि चमचा युग की चुनौती का सामना करने के लिए वे विभिन्न तरीके, तौर तरीके विकसित कर सकते थे। इन तौर तरीकों के सर्वोत्तम तरीका था शिक्षित करो, संघर्ष करो और संगठित करो के सुनियोजित विचार के द्वारा अपने लोगों को तैयार करना। उन्होंने उन्होंने यानी कि बाबा साहब ने विचार किया कि उनके लोगों को अज्ञान के कारण लंबे समय तक गुलाम बनाए रखा जा सकता है, इसलिए उन्होंने शिक्षा के द्वारा उनके अज्ञान को दूर करने का प्रयास किया। उनके द्वारा अपने लोगों को शिक्षित और प्रबुद्ध बनाने के लिए विभिन्न प्रकार के प्रयत्नों को देखना समझना हम सबका काम है। उन सभी प्रयत्नों के परिणाम भी प्रत्यक्ष रूप से स्पष्ट हैं। चमचा युग की चुनौती के मुकाबले के लिए उन्होंने वो विभिन्न प्रकार के संघर्ष छेड़े, वे अब दंत कथा बनकर लोगों की जुबान पर हैं। और आगे फिर बाबा साहब ने कोशिश की कि ये पृथक बस्तियां हम बना लें, यानी कि सेपरेट सेटलमेंट करा दें दलित लोगों का। सेपरेट यानी कि ऐसा ये नहीं कि अब जैसे ये खान सर जैसे जो लोग हैं वो कहते हैं कि अलग से पूरा ये देश के अंदर एक हिस्सा दिया दिया जाएगा, वैसा नहीं। एक ही बस, एक ही जो शहर है उसके अंदर ही एक, जैसे आज की डेट में हम देखते हैं कि एक पर्टिकुलर एक विधायक की एक सीट होती है, एक क्षेत्र होता है, तो उस तरह के बड़े क्षेत्र, बड़ी बस्तियां बना दी जाएं जिससे कि वोट को इकट्ठा ट्रांसफ़र किया जा सके उनके जो उनके द्वारा जो प्रतिनिधि चुन को भेज रहे हैं, यानी कि दलितों का जो प्रतिनिधि होगा उसको इकट्ठा वोट दिया जा सके, इसलिए। लेकिन वो भी नहीं हो पाया। काशीराम साहब लिखते हैं, बाबा साहब ने अपने लोगों की उस असहाय अवस्था को ध्यान में रखते हुए उनकी लाचारी को दूर करने का एक अन्य विचार विकसित किया, जिसके कारण उन पर Poona pact थोप दिया गया था। यह विचार पृथक बस्तियों की अधिवास योजना में परिलक्षित होता है। अलग अलग गांवों में बिखरे अल्पसंख्यक दलितों को उन्होंने पृथक बस्तियां आबाद करने की योजना के बारे में सोचा, जहां वे बहुसंख्यक बनकर रह सकें और इस प्रकार इन पृथक बस्तियों में बहुसंख्यक होने पर वे विधायिकाओं में अपने सच्चे और वास्तविक प्रतिनिधि चुन चुनकर भेज सकें। जब ये चीज़, जब ये सेटलमेंट, क्योंकि उसके बाद फिर जो अंग्रेज़ थे वो चले गए थे, तो जो सेपरेट सेटलमेंट यानी कि जो पृथक बस्तियां होना था वो नहीं हो सकता था। तो फिर उस कंडीशन में बाबा साहब ने क्या किया, बाबा साहब ने फिर दोबारा जो Poona pact है उसके खिलाफ लिखना और बोलना शुरू किया। वो क्या करते हैं, वो लिखते हैं, कांशीराम साहब लिखते हैं, जब पृथक बस्तियां आबाद करने का विचार मूर्त रूप नहीं ले सका तो डॉक्टर अंबेडकर ने चमचा युग की चुनौती को सामना करने के लिए पृथक निर्वाचन पर पुनः सोचा। इसके लिए उन्होंने न केवल poona pact की भर्त्सना की बल्कि 1946 में इसके विरोध में व्यापक संघर्ष भी छेड़ दिया। 1947 के दौरान उन्होंने पृथक निर्वाचन का समर्थन करने के लिए संविधान सभा को एक विस्तृत ज्ञापन सौंपा। इतना ही नहीं, चमचा युग के खिलाफ उनका प्रचार अनवरत रूप से जारी रहा। उन्होंने ऐसा करने के लिए प्रत्येक उपलब्ध अवसर का भरपूर उपयोग किया। उनके उस प्रचार से खासकर उनकी निम्न तीन पुस्तकों के द्वारा हमारा आज भी मार्गदर्शन होता है। पहली पुस्तक है गांधी और अछूतों की विमुक्ति, गांधी और कांग्रेस ने अछूतों के लिए क्या किया, राज्य और अल्पसंख्यक। ये जितनी भी किताबें हैं इस poona pact से रिलेटेड, वो सारी किताबों की लिस्ट मैं आपको नीचे दे दूंगा, लिंक मैं आपको दे दूंगा, तो वहां से आप खरीद लीजिएगा। तो अब उसके बाद फिर बाबा साहब जो हैं ये इसको राजनीतिक रूप से भी इकट्ठा करने की कोशिश करते हैं। वो जाते हैं 25 अप्रैल 1948 को लखनऊ में शेड्यूल कास्ट फेडरेशन के सम्मेलन, जो पहला प्रयास करते हैं वो कि इसको राजनीतिक रूप से एकत्रित किया जा सके, ठीक है। और वो वहाँ पर कहते हैं, तब मैं अनुसूचित जातियों और तथाकथित पिछड़े वर्ग के बीच एकता के प्रश्न की ओर मुड़ा। मैंने ऐसा पिछड़े वर्ग के नेताओं के अनुरोध पर किया जो उस समय सम्मेलन में मौजूद थे। मैंने कहा मैंने कहा कि यह विडंबना ही है कि ये दोनों वर्ग जिनकी जरूरतें एक जैसी थीं आपस में नहीं जुड़े। कारण यह था कि पिछड़े वर्ग के लोग अनुसूचित जाति के लोगों से जुड़ना पसंद नहीं करते थे, क्योंकि वे डरते थे कि ऐसा जुड़ाव साहचर्य उन्हें उन्हें भी अनुसूचित जाति के स्तर पर नीचे ले जाएगा। ठीक, दूसरा वो प्रयास करते हैं, हालांकि इसके आगे उनका और भाषण है, या हम किसी वीडियो में कवर करेंगे, ऑलरेडी लंबा हो गया वीडियो। दूसरा जो उनका कोशिश था वो था, दूसरा गंभीर प्रयास उन्होंने 1951 में किया था, जब बाबा साहब अनुसूचित जातियों और अन्य पिछड़ा वर्ग की एक संयुक्त पार्टी बनाने के लिए पिछड़ा वर्ग के नेताओं के आमंत्रण पर पटना गए थे। किंतु उस प्रयास को पंडित नेहरू ने पिछड़ा वर्ग के नेताओं को कुर्सी देकर और उनमें लालची लोगों पर कागज की गोलियां, बुलेट, पेपर बुलेट का प्रयोग करके विफल कर दिया था। तीसरा उनका जो प्रयास था, उनके द्वारा तीसरा और अंतिम सर्वाधिक गंभीर प्रयास न केवल अनुसूचित जाति और अन्य पिछड़ा वर्गों के एक झंडे के नीचे लाने का लाने के लिए किया गया, बल्कि उन सबको एक राजनीतिक पार्टी की छतरी के नीचे एकत्रित करने की ईमानदार कोशिश की गई, जिन जिन्हें आज हम दलित शोषित समाज कहते हैं। किंतु दुर्भाग्य से इस सपने को साकार करने से पहले ही वे 6 दिसंबर 1956 को हम सबको छोड़कर चले गए। तो ये जो इतना जो लंबा मैंने वीडियो आप लोग के लिए बनाया, इसमें एक एक आपका डाउट क्लियर हो जाए कि बाबा साहब ने क्या कहा, कांशीराम साहब ने क्या कहा, उस पर तो मैंने बात की नहीं है। ये पूरी चमचा युग की जो किताब है इसके ऊपर मैं डिटेल में अलग से वीडियो बनाऊंगा जब मेरा ये रिडल्स एंड हिंदुइज्म खत्म हो जाएगा उसके बाद, क्योंकि अभी मैं हिंदू धर्म के ऊपर ज़्यादा बात कर रहा हूँ, ब्राह्मण धर्म के ऊपर ज़्यादा बात कर रहा हूँ। जैसे ही उनका वो लिटरेचर खत्म हो जाए फिर हम पॉलिटिकल के ऊपर आएंगे। तो इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके उतने ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। अगर करेंगे तो बहुत अच्छी बात है, वरना ठीक है अगर 10 लोग 100 लोग भी अगर देखेंगे तो मुझे कोई दिक्कत नहीं है, कम से कम उतने लोगों तक तो बात पहुंची मेरी। अगर उतने लोगों को भी समझ में आ जाएगा, वो 10-10 लोगों तक और पहुंचा देंगे तो मेरा काम हो जाएगा, क्योंकि मेरा काम तो आप लोगों तक जानकारी पहुंचाना है। इस तरह की वीडियो मैं शर्त लगा के कह सकता हूँ कि और कोई नहीं बनाएगा, क्योंकि लंबा वीडियो बनाने में मेहनत लगती है, लंबा वीडियो बना एडिट करने में मेहनत लगती है, रिसर्च करने में मेहनत लगती है, इस तरह से बोलने में मेहनत लगती है, गला सूख जाता है, है ना। तो ये मेहनत भरा काम है, इस तरह का काम कोई नहीं करता। एक आठ नौ मिनट का वीडियो तो कोई भी बना सकता है, ऑनलाइन जाके रिसर्च करेगा वो आपको वीडियो बना के दे देगा। लेकिन इस तरह से ये किसी भी ब्राह्मणवादी व्यक्ति की किताब नहीं है, ये भी किसी ब्राह्मणवादी व्यक्ति की किताब नहीं है, ये सब हमारे लोगों का, हमारे लोगों के दस्तावेज हैं जिनके द्वारा मैं आप लोगों को समझाने की कोशिश करता हूँ। इसलिए मैंने इस चैनल का नाम भी बहुजन साहित्य रखा था। मैं चाहता तो कुछ भी अपने नाम पर भी चालू कर सकता था, लेकिन ये मेरी, मेरे तरफ से एक पहल है जिसको मैं और आगे ले जाना चाहता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो से आप लोगों को सीखने और समझने को जरूर मिला होगा। मैं रजत मौर्य मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में फिर किसी किताब के साथ। तब तक अपना और अपनों का ध्यान रखें, पढ़ने की आदत को विकसित करें, क्योंकि पढ़ेगा इंडिया तभी तो बढ़ेगा इंडिया। जय भीम, जय भारत, जय संविधान, जय जोहार।